हेलो एवरीवन, अभी तक हमने प्रीवियस वीडियो में ये समझा है कि जब इलेक्ट्रिक चार्ज किसी magnetic field में एंटर करता है तो उस पर मैग्नेटिक फोर्स एक्ट होता है। इलेक्ट्रिक चार्ज पे एक्ट होता है मैग्नेटिक फोर्स, और इसका डायरेक्शन हमने Q V B sine theta से समझा था। तो इस वीडियो में हम ये देखने वाले हैं कि जो फोर्स, मैग्नेटिक फोर्स है, उस चार्ज पार्टिकल को क्या डायरेक्शन प्रोवाइड करता है, है ना। तो let's begin. तो फर्स्ट केस हमारा बनता है जब magnetic field का डायरेक्शन सपोज इस तरफ है, तो magnetic field को बी से इंडिकेट करते हैं, वेक्टर क्वांटिटी है तो वेक्टर साइन भी बना दिया मैंने। तो magnetic field अभी इस डायरेक्शन में एक्ट हो रही है, वो एक क्यू चार्ज है सपोज इस magnetic field के अंदर रख रखा है मैंने क्यू चार्ज को, वो इसको मैंने वेलोसिटी प्रोवाइड करी है अलोंग the magnetic field, मतलब कि इसको वेलोसिटी इसी डायरेक्शन में मैंने प्रोवाइड कर दी है। इसका मतलब दिख रहा है कि वेलोसिटी और magnetic field दोनों क्या है, पैरेलल है, और इन दोनों बीच, इन दोनों के, अ, वेलोसिटी और magnetic field के बीच का जो एंगल है वो क्लियर दिख रहा है, that is zero degree. तो जीरो डिग्री के होने की वजह से क्या होगा, इस पे मैग्नेटिक फोर्स अभी इस सिचुएशन में एक्ट नहीं होगा, इस पे मैग्नेटिक फोर्स की वैल्यू होगी जीरो, क्योंकि हमें पता है मैग्नेटिक फोर्स जो होता है F M Q V B sine theta होता है। अब साइन थीटा यहाँ पे जीरो हो जाएगा, तो जीरो साइन जीरो की वैल्यू हमें पता है जीरो होती है, जिस वजह से पूरी क्वांटिटी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो एफ एम भी क्या हो जाएगा, जीरो। तो फोर्स मैग्नेटिक, मैग्नेटिक फोर्स इस पर कोई एक्ट नहीं होगा, है ना। तो जो इसका जो पाथ है ये along this magnetic field travel करता रहेगा, ये कहीं पे भी डिफ्लेक्ट नहीं होगा, स्ट्रेट लाइन में ही मोशन इसका चलता रहेगा, तो ये कहीं पे भी कहीं भी डाइवेट नहीं होने वाला है। अब सेकंड केस की बात करते हैं। सेकंड केस ये है जब वेलोसिटी और magnetic field इन दोनों का जो एंगल है इन दोनों के बीच का, जब ये है 90 डिग्री का एंगल, मतलब कि दोनों क्या है एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। तो सपोज अभी मैं magnetic field इस डायरेक्शन में अज्यूम करी थी, अभी सेकंड केस में मैं magnetic field को, अ, इनसाइड this board assume कर रहा हूँ, तो इस, इसको इंडिकेट करने के लिए, बनाने के लिए क्रॉस से इंडिकेट किया जाता है। तो magnetic field इनसाइड है, है ना। तो magnetic field इस बोर्ड के अंदर एंटर कर रही है सारी, और जब magnetic field सब जब इमेजिन करता हूँ मैं कि बोर्ड से बाहर आ रही है तो उसको डॉट से इंडिकेट किया जाता है, और जब एंटर कर रही है बोर्ड के अंदर तो उसको क्रॉस से इंडिकेट किया जाता है। ध्यान रखना इस चीज़ का, है ना। तो अभी magnetic field इनसाइड एंटर कर रही है तो उसको मैंने क्रॉस से इंडिकेट किया है, है ना। और इस magnetic field में मैंने कोई क्यू चार्ज रखा है, सपोज क्यू चार्ज ये रहा है यहाँ पे, उसको मैंने वेलोसिटी प्रोवाइड करी अप साइड में। वेलोसिटी जो है इसको मैंने प्रोवाइड करी इस तरफ, मैंने इसको वेलोसिटी क्या करी है, प्रोवाइड करी है। तो हम यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि वेलोसिटी और magnetic field जो है एक आपस में क्या है, परपेंडिकुलर है। अगर आप इस साइड से देखोगे साइड व्यू से, तो magnetic field इधर है और वेलोसिटी क्या है, अप साइड है। तो एंगल दोनों के बीच का हमें दिख रहा है 90 डिग्री का। अब 90 डिग्री का दिख रहा है तो हमें साइन 90 की वैल्यू होती है 1 होती है, यानी इस पे मैग्नेटिक फोर्स एक्ट होगा। तो मैग्नेटिक फोर्स क्या होगा हमें पता है, that is F M Q V B sine theta. अब sine 90 that is one, one का मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो वही वैल्यू आने वाली। तो यानी इतना अमाउंट का इसमें मैग्नेटिक फोर्स अब यहाँ पे एक्ट हो रहा है। अब बात करते हैं इसका मैग्नेटिक फोर्स जो है इसका डायरेक्शन क्या होगा। हमें डायरेक्शन पता है, वो उसका डायरेक्शन जो होता है वो क्रॉस प्रोडक्ट होता है, वी और बी का होता है क्रॉस प्रोडक्ट। तो cross product right hand thumb rule से हमें वेक्टर क्वांटिटी का जो रिजल्टेंट वेक्टर क्वांटिटी उसका डायरेक्शन हमें राइट हैंड थंब रूल से मिलता है। तो वेलोसिटी है अपसाइड we है ना, और magnetic field है इनसाइड this board, यानी वी क्रॉस जब बी करूंगा तो मुझे थंब के डायरेक्शन में फोर्स के, फोर्स का जो डायरेक्शन है थंब के डायरेक्शन में मुझे मिलेगा। तो यहाँ पे फोर्स जो है कुछ इस डायरेक्शन में एक्ट होगा, that is F M. तो हमें यहाँ पे क्लियर दिख रहा है जो वेलोसिटी है उसके परपेंडिकुलर फोर्स का डायरेक्शन यहाँ पे दिख रहा है ना। तीनों चीजें आपस में परपेंडिकुलर है, वेलोसिटी भी, magnetic field भी और, अ, मैग्नेटिक फोर्स भी क्या है, तीनों आपस में परपेंडिकुलर है। तो इस सिचुएशन को यहाँ पे देखने के बाद ये समझ में आ रहा है कि जो क्यू, अ, पार्टिकल है, क्यू चार्ज है, इसका जो पाथ होगा वो कुछ सर्कुलर मोशन में ये रोटेट करता रहेगा, यानी कि ये कुछ इस तरीके से रोटेट करता रहेगा हमेशा इस magnetic field में, और इसमें con-, con-, continuously centre की तरफ इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, अ, मैग्नेटिक फोर्स क्या होगा, एक्ट होता रहेगा। अब यहाँ पे इस क्यू चार्ज में कुछ मास भी है, मास होने की वजह से क्या होगा, इस पे आउटसाइड डायरेक्शन में एक सेंट्रिपिटल फोर्स भी एक्ट होने लगेगा। तो सेंट्रिपिटल फोर्स इस पे कुछ इस डायरेक्शन में एक्ट होगा, क्योंकि इसमें मास है। अब मास नहीं होगा तो सेंट्रिपिटल फोर्स नहीं एक्ट होगा। अब चूंकि इसमें मास भी है तो सेंट्रिपिटल फोर्स का डायरेक्शन भी इसको इस तरफ है, और मैग्नेटिक फोर्स डायरेक्ट का डायरेक्शन क्या है, इस तरफ है। तो रिजल्टेंट नेट जो फोर्स है इस पे क्या होगा, जीरो, और वेलोसिटी स्पीड जो है इस तरफ है, तो ये कंटिन्यूस सर्कुलर मोशन में घूमता ही रहेगा। तो एक बार देख लेते हैं जो सर्कुलर पाथ है इसकी रेडियस क्या है। तो रेडियस हमें पता है, दोनों फोर्स को इक्वेट कर देंगे, सेंट्रिपिटल फोर्स और मैग्नेटिक फोर्स को। तो मैग्नेटिक फोर्स है क्यू वी बी और सेंट्रिपिटल फोर्स है M V square by R. तो रेडियस जो हमें यहाँ पे क्लियर दिख रही है इसकी, तो that is M V square upon Q V B. तो ये जो सर्कुलर पाथ है इसकी रेडियस दिख रही है हमें M V square upon Q V B. तो I think ये सेकंड केस भी समझ में आ गया होगा आप लोगों को। अब थर्ड केस की बात करते हैं। तो अभी तक हमने दो केस देखे जिसमें, अ, जीरो डिग्री का एंगल होता है magnetic field और वेलोसिटी में, है ना, और एक देखा 90 डिग्री का। अब जो थर्ड केस देखने वाले हैं, जब किसी पर्टिकुलर थीटा एंगल पे जब हम वेलोसिटी प्रोवाइड करते हैं, तो सपोज अभी magnetic field का जो डायरेक्शन है कुछ इस तरफ है, है ना, और इस magnetic field में मैंने क्यू चार्ज रख रखा है यहाँ पे, है ना, और इस क्यू चार्ज को मैंने वेलोसिटी जो है किसी एंगल पे प्रोवाइड करी है, तो अब क्वेश्चन अराइज होता है कि इसका जो पाथ है वो किस डायरेक्शन में ये मूव होगा। तो यहाँ पे ध्यान देना, अब वेलोसिटी का जो एंगल है यहाँ पे इन दोनों के साथ में थीटा डिग्री का एंगल मान लेते हैं। तो यहाँ पे वेलोसिटी के यहाँ पे हो जाएँगे दो कंपोनेंट हो जाएँगे, एक हो जाएगा v cos theta, suppose ये एंगल यहाँ पे थीटा है तो थीटा के अलोंग जो साइड होती है v cos theta मानते हैं हम, काइनेमेटिक्स में हमने ये सब देख रखा है इलेवंथ क्लास में। तो v cos theta की स्पीड कुछ इसकी इस डायरेक्शन में है, v sin theta की जो इसकी स्पीड है, वेलोसिटी स्पीड जो भी बोलो, वो कुछ इस डायरेक्शन में है। तो इसकी दो कंपोनेंट कर दिए हमने, एक कंपोनेंट इस डायरेक्शन में है अलोंग the magnetic field है, और दूसरा कंपोनेंट v sin theta जो कि क्या है परपेंडिकुलर magnetic field के। तो यहाँ पे v sin theta की वजह से इस पे एक मैग्नेटिक फोर्स होगा, एक्ट, एक्ट होगा, और v cos theta इसको एक हॉरिजॉन्टल मोशन प्रोवाइड करेगा, और v sin theta इसको सर्कुलर मोशन प्रोवाइड करेगा, है ना। तो फोर्स देख लेते हैं कि इसका स-, v sin theta जो है इसको किस डायरेक्शन में मूव कराएगा। तो v sin theta इसको एक सर्कुलर मोशन में प्रोवाइड करेगा, तो it is उसका डायरेक्शन देख लेते हैं, वेलोसिटी अप साइड है, magnetic field इस साइड है, तो इसको इनसाइड this board एक फोर्स लगेगा, मैग्नेटिक फोर्स, जिस वजह से इसका जो पाथ है v sin theta की वजह से इसमें एक सर्कुलर मोशन मिलेगा, है ना। इस तरीके से आप समझ पा रहे हो I think. वो v cos theta इसको हॉरिजॉन्टल मोशन प्रोवाइड करेगा। तो ये जो Q charge है, सपोज ये Q charge है, ये कुछ इस तरीके से आगे सर्कुलर मोशन भी करेगा और आगे भी बढ़ता जाएगा। तो इसको मैं यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ, इसका पाथ थ्री डायमेंशन में घूमेगा, लेकिन ये अभी ना, तो ये कुछ इस तरीके से, तो magnetic field में ये कुछ इस तरीके से मूव होता रहेगा, है ना। तो ये तीनों केसेस हैं जब, अ, क्यू चार्ज जब अलग-अलग वेलोस एंगल पे हम इसको वेलोसिटी प्रोवाइड करते हैं magnetic field के, तो अलग-अलग तीन केस बनते हैं। तो I think समझ में आ गया होगा तीनों कंडीशंस क्या-क्या हैं। सो thank you बच्चों।